नमस्कार, मैं रूबी जनरल हॉस्पिटल से Dr. Amritaksha Deb बोल रहा हूँ। मैं एक नेफ्रोलॉजिस्ट हूँ और आज मैं आपको क्रोनिक किडनी डिजीज़ के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ। सबसे पहली बात ये समझना है कि क्रोनिक किडनी डिजीज़ किसको कहते हैं। क्रोनिक किडनी डिजीज़ वो किडनी की बीमारियाँ हैं जो कम से कम तीन महीने से ज़्यादा पुराना हो। अब इनको फिर अलग-अलग भागों में बांटा गया है इसके बेसिस पे कि किडनी कितना परसेंट काम करता है। तो जैसे किसी का पंद्रह परसेंट से कम का, काम करता है तो उसको ckd स्टेज फाइव कहलाता है। जो पंद्रह से तीस परसेंट काम करे तो हम लोगों को ckd स्टेज फोर उसको कहा जाता है। तीस से साठ परसेंट के बीच में ckd स्टेज थ्री और so on and so forth. अब ये परसेंटेज किडनी का निकालना बहुत मुश्किल काम नहीं है। इसके लिए केवल हमें एक क्रिएटिनिन, मरीज़ का वज़न और उम्र, इन तीनों के बेसिस पे हम ये निकाल सकते हैं कि किडनी कितना परसेंट काम कर रहा है। क्रोनिक किडनी डिजीज़ के बड़े सारे कारण हो सकते हैं, मगर इनमें दो कारण खास करके हमें ध्यान रखना है। एक है जिनको लंबे समय तक शुगर हो और दूसरा जिनको लंबे समय से ब्लड प्रेशर हो। इन लोगों को क्रोनिक किडनी डिजीज़ होने के ज़्यादा चांसेस हैं। जिनको क्रोनिक किडनी डिजीज़ का पांचवा चरण पहुंच जाता है उनको खास करके ध्यान रखना होता है, क्योंकि इनमें ट्रांसप्लांट या डायलिसिस की ज़रूरत पड़ सकती है। दवाइयों का भी सेवन अलग-अलग से हर स्टेज में अलग होता है। जो किडनी का डिजीज़ है उसके स्टेज के हिसाब से हमें दवाइयों का डोज निर्णय करना होता है, क्योंकि कई सारे दवाइयाँ किडनी के रास्ते निकलता है और जो किडनी से निकलने वाली दवाइयाँ हैं उनका मात्रा फिर हमें कम करना पड़ता है जैसे जैसे किडनी का फंक्शन कम होता रहता है। तो बस ध्यान ये रखना है कि जैसे जैसे एक टेस्ट जो क्रिएटिनिन है इससे हमें ये अंदाज़ा लगेगा कि गुर्दा कितना काम कर रहा है और इसके बेसिस पे हम लोग आगे फ्यूचर प्लानिंग करना है। एक तो क्रोनिक किडनी डिजीज़ जैसे प्रोग्रेस करता है तो वो प्लानिंग है। दूसरा किडनी की बीमारी के वजह से एनीमिया डेवलप होता है, कैल्शियम फास्फोरस में गड़बड़ियाँ होती है, बीपी का कंट्रोल और ख़राब हो जाता है। इन सब चीज़ों का हमें ध्यान रखना होता है और ये देखना होता है कि किडनी को फर्दर हम और ज़्यादा इंजर ना करें। इतना ही रहता है क्रोनिक किडनी डिजीज़ का मैनेजमेंट। धन्यवाद।